दो तिन बार हम लोगों ने कल्यान कर दिया है बचा दिया है अब को बतला भी लोगों को ले देखा आरजीडी के नेता तेजस्वी यादवनी साफ कर दिया है कि वे आने वाले समय में नितिश कुमार के जनता दल युनाइटिड के साथ कोई गठ बंदन नहीं रखेंगे लेकिन अब सब रास्ते बंद हैं उन्होंने कहा कि नीतिश पहले गिड़ गिड़ा कर पैर पकड़ते हैं कि हम को ले लीजिए और फिर पलट जाते हैं ऐसे में अब नीतिश जी को लेने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता है और क्णहार की जाएं है। घले जब हम लोग के तरह जब लोगों होता है तो मैं तो नोगों को ले ले रिजिए ना हाला कि बिहार में इस तरह के की बयान बाजी जारी रहती है पिछले दस सालों में नीतिश की जनता दल युनाइटेड और राश्ट्रे जनता दल के बीच दो बार गटपंदन हो चुका है और दो बार तूट भी चुका है इस साल के इस रूठ ने मनाने के दौर में भी ऐसी बयान बाजी देखने को मिलती रही है नीतिश कुमार ने जनवरी दोहजार चौबीस में पाला बदला था उन्होंने अपना मंत्री मंडल भंग कर दिया था और एंडिये में शामिल होकर दोबारा राजे में सरकार बनाई थी उन्होंने नौवी बार मुख्यमंद्री के रूप में श्रपत ली थी इससे पहले वे आरजेडी के साथ गटपंदन सरकार में थे इस सरकार में तिजस्वी यादव उनके मुख्यमंद्री थे आपको बता दे कि 2020 में बिहार में हुए विधानसभा चुनाव में नीतिश कुमार की पार्टी जेडियू एंडिये गटपंदन का हिस्सा थी राजे में 243 सीटों में से 125 सीटे एंडिये के खाते में गई थी और गटपंदन ने स्पष्ट बहुमत हासिल भी किया था बीजेपी को 74 और जेडियू को 43 सीटे मिली थी हाला की बाद में नीतिश कुमार ने पाला बदल कर 75 सीटे जीतने वाली आरजेडी के साथ गटपंदन कर लिया था लेकिन लोगसभा चुनाप से ठीक पहले वे फिर से बीजेपी के साथ गटपंदन में शामिल हो गए एहम बात तो ये है कि मौजूदा समय में नीतिश कुमार के समर्थन के दम पर ही केंद्र में एंडिये गटपंदन की सरकार बनी हुई है तो वहीं 2024 लोगसभा चुनाप के नतीजे सामने आने के बाद नीतिश कुमार और तेजस्वी यादव एक ही फ्लाइट से दिल्ली पहुंचे थे ऐसे में कयास लगाए जा रहे थे कि नीतिश फिर से पाला बदल सकते हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक बटन प्रेस कर अपनी प्रतिक्रिया हमारे कमेंट बॉक्स में देना मत भूल